राम राम, आप देख रहे हो India News Haryana का डिजिटल प्लेटफॉर्म। मैं हूं सोनल दहिया। कल चुनावों के नतीजे आगे हैं और पूरा बेसब्री से इंतजार जो है वो हो रहा था, प्रदेश की जनता ने भी, देश की जनता ने भी, कि भाई नतीजे के रहेंगे। आप प्रदेश की बात करा तो 10 लोकसभा सीटा में तय पांच सीटें Congress पार्टी के खाते में गई हैं और पांच सीटें BJP के खाते में गई हैं। ना इनेलो पार्टी ने कोई सीट मिली, ना जननायक जनता पार्टी ने कोई सीट मिली। लेकिन जिनने सीट मिली है उनकी एक समीक्षा अगर आप करा, BJP पार्टी का आप जिक्र करा तो 2014 2019 की अगर आप बात करा और अब के चुनाव की बात करा तो जो BJP का प्रदर्शन है वो इस चुनाव में बहुत ही ज्यादा कमजोर दिखाई दिया है। उसके कई कारण हैं, उस कारणों के बारे में भी आप आगे बात करांगे कि के वो कारण रहे जिसकी वजह से BJP ने नुकसान झेलना पड़ा है। लेकिन एक बड़ा नुकसान कहा जा सके है कि जो पार्टी पिछली दफा क्लीन स्वीप कर गई थी, दस की दस सीटों पर काबिज थी, अब की बार इसी के गलती हुई कि इतना बड़ा नुकसान उन्हें झेलना पड़ा है कि भाई पांच सीटें उनके खाते से चली गई, पांच सीटें उनसे छिटक गई। देखिए, एक जो सबसे बड़ा मुद्दा मेरे को नजर आ रहा है वो एक सत्ता विरोधी लहर का था कि भाई जो सत्ता के प्रति लोगों में एक विरोध की लहर थी। अगर आप ग्राउंड पर देखा तो लोग इस सरकार से कई मायनों में नाराज दिखाई दे रहे थे, जिसका एक नुकसान जो है वो इन चुनावों में पार्टी ने भुगतना पड़ा है। किसानों का मुद्दा एक बड़ा मुद्दा रहा। कम से कम ऐसी सात सीटें हैं जिन पर सीधे तौर पर BJP पार्टी ने नुकसान झेलना पड़ा है, जिसमें जो किसानों का मुद्दा हावी था। अगर आप देखा तो शहरी और ग्रामीण वोट बैंक में अब की बार जो ग्रामीण वोट प्रतिशत है वो ज्यादा रहा है और शहरी वोट प्रतिशत कम रहा है। इसका भी एक नुकसान जो है BJP पार्टी ने झेलना पड़ा है, क्योंकि एक अर्बन वोट बैंक जो है वो BJP पार्टी का माना जा है कि BJP का शहरी वोट ज्यादा है, लेकिन अब की बार लोग गामा ते ज्यादा लिकड़े हैं वोट करण खातर। और आप कारणा की बात करा तो देखो, एक जो बड़ा मुद्दा रहा है हरियाणा में वो अग्निवीर का मुद्दा भी रहा है। अग्निवीर के मुद्दा अभी भी आप देखोगे कि अलग अलग जगहों पे जो अपने युवा हैं वो धरना दे रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं कि भाई उन भर्ती को लेकर उनका जो सपना है वो किते न किते टूटता हुआ दिखाई देने लग रहा है। और उससे एक जो नाराजगी है युवाओं में, जो सेना में भर्ती का सपना सजो रहे हैं युवा, उनमें एक नाराजगी देखने मिली है। इसके अलावा आप पोर्टल की बात कर लो, जो अलग अलग पोर्टल सिस्टम जो है वो BJP की तरफ से शुरू करा गया है। हालांकि बहुत ज्यादा BJP की तरफ से प्रचार प्रसार भी करा गया, डिजिटल से लोगों को जोड़ने की कोशिश भी करी गई, लेकिन इस पोर्टल सिस्टम का भी किते न किते विरोध जो है वो ग्रामीण इलाके में देखने मिल रहा है, क्योंकि इंटरनेट की सेवा उस तरीके से नहीं है, कनेक्टिविटी नहीं है, लोगों ने जानकारी नहीं है, और ये पोर्टल सिस्टम जो है वो लोगों के लिए किते न किते सिरदर्दी बन गया है। और इसकी इसका जो एक नुकसान है वो भी कहीं ना कहीं BJP पार्टी ने झेलने मिला है, क्योंकि कई ऐसे मुद्दे थे, अगर आप रिव्यू करांगे तो सीधे तौर पे बीजेपी पार्टी नुकसान में उन वजहों की वजह से गई है। अब मुख्यमंत्री बदलने का फैसला, इसको जो विपक्षी पार्टी है उसकी तरफ से भी खूब उठाया गया और जनता के बीच में भी जब हम गए तो इस मुद्दे का पूरा पूरा असर दिखाई दिया कि भाई अगर सरकार में सब कुछ ठीक है ठाक चल रहा था तो फिर चेहरा क्यों बदला, मुख्यमंत्री क्यों बदला, और मुख्यमंत्री अगर बदल दिया तो पूरी पावर जो है वो पूरा मुख्यमंत्री दो रहे है। तो ये सारी की सारी चीजें थी जिनकी वजह से लोगों में एक विरोध की लहर देखने मिल रही थी, जिसकी वजह से बीजेपी पार्टी ने कितने न कितने नुकसान झेलना पड़ा है। इसके अलावा भी अगर आप रिव्यू करा तो कई ऐसे इलाके थे जहां पे जो टिकट बंटवारे की जो बात थी उसने भी नुकसान किया है। जो टिकटें बीजेपी ने वितरित करी हैं उसमें भी कितने न कितने जो अदर लोग थे, जो अदर कार्यकर्ता थे या जो लोग ये चाह रहे थे कि भाई उनको सीट मिलनी चाहिए, वो कहीं ना कहीं नाराज दिखाई दिए हैं, मायूस दिखाई दिए हैं और उनका कोई बहुत पॉजिटिव रोल जो है वो दिखाई नहीं दिया है अपने प्रत्याशी को जितवाने के लिए। तो ये कुछ ऐसे कारण थे। बेरोजगारी का मुद्दा था, वो भी बहुत बड़ा मुद्दा रहा। बेरोजगारी का जो प्रतिशत बढ़ा है उसको लेकर जो विपक्षी पार्टी है उन्होंने भी खूब घेरा और लोगों के भीतर भी बेरोजगारी के मुद्दे को लेकर बहुत ज्यादा नाराजगी थी। तो आप कह सका कि जो स्थानीय मुद्दे हैं या जो योजनाएं हैं उनका एक तरीके से विरोध जो है वो ग्राउंड पे बीजेपी का देखने मिला है और जो राष्ट्रीय मुद्दे थे वो प्रदेश में कहीं ना कहीं कम दिखाई दिए हैं। और यही एक वजह रही है कि बीजेपी जो है वो 2019 का प्रदर्शन नहीं दोहरा पाई, क्लीन स्वीप की बात करती रही, लेकिन पांच सीटें जो हैं वो बीजेपी से छिटक।